तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेरा गर्मियों का नाइट skin care रूटीन, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इफ़ेक्टिव है और ज़रूरी भी है। अगर आप मेरा बताया हुआ ये सिंपल सा night skin care routine daily रात को सोने से पहले फॉलो करें ना, आपकी स्किन लंबे टाइम तक जवान रहेगी। इतनी जल्दी आपकी स्किन पे बुढ़ापे का असर नहीं होगा, ना स्किन ढीली पड़ेगी और आपकी स्किन पे ग्लो बना रहेगा। रूखी सूखी बेजान आपकी त्वचा नहीं होगी। ऐसा नहीं है कि आप जैसे 20 साल के थे, 18 साल के थे, जब आपके फेस पे जो ग्लो था और अभी जो हालत है वो रिवर्स होना स्टार्ट हो जाएगी और अच्छी आपकी स्किन होना स्टार्ट हो जाएगी। आपने नोटिस किया होगा आपका चेहरा पहले से काला पड़ रखा है, रूखा सूखा सा हो रखा है। आप अपने फेस को देखते हैं ऐसे लगता होगा शीशे में एक डेड स्किन सी हमारे चेहरे पे, हमारी गर्दन पे चढ़ गई है, बाकी बॉडी के अकॉर्डिंग तो काफ़ी ज़्यादा। तो किस तरह से आप अपनी स्किन को वापस से रिपेयर मोड पे डालें, क्योंकि रात को हमारी स्किन होती है रिपेयरिंग मोड पे। रात वाला skin care रूटीन हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। बहुत ही सीधी सिंपल सरल चीज़ें बताऊंगी, फॉलो आपने ज़रूर से करनी है, ओके। तो आपको डेली रात को सोने से पहले तीन चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए, C T M, cleansing, toning, moisturising, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ स्टार्टिंग से पूरा। देखिए, पहली चीज़ आपको दिन भर में, चाहे आप कहीं ऑफिस जाते हैं चाहे घर में रहते हैं, जो धूल कण मैल गंदगी आपके फेस पे जमा होती है उसको आपने टोनर से, सॉरी <laughs> क्लिनजिंग से उसको क्लीन कर लेना। फेस की क्लिनजिंग बहुत ज़रूरी होती है और धरती पे सबसे अच्छा नेचुरल क्लिनजर मैं आपको बताऊं तो है कच्चा दूध। उसे आपको क्लिनजिंग करनी चाहिए, कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो मार्केट वाला क्लिनजर बेशक यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर पैसे वेस्ट नहीं करना चाहते हैं और आपको बेहतर कोई आपको क्लिनजर चाहिए तो मैं आपको बोलूँगी आप कच्चे दूध से क्लिनजिंग कर सकते हैं। आपने करना क्या होता है, जैसे अपने फेस पे आपको कच्चा दूध लेना है और उससे आपने अपना फेस क्लीन करना है। मैं कॉटन लेके नहीं बैठी हूँ तो कॉटन में ले आई हूँ। मेरे कहने से ना ज़रूर आप ये night skin care routine apply करना। इसके बाद हम एक और महत्वपूर्ण फेस पैक बनाएंगे। आपको दूध लेना है, कॉटन लेना है, उसमें इस तरह से डिप करके पूरे फेस को आपने अच्छे से इससे पोंछ लेना है। और अगर आप चाहे तो पाँच मिनट कच्चे दूध से मसाज भी कर सकते हैं, वरना तो आपने अच्छे से अपने फेस को दूध से कॉटन की हेल्प से पोंछना है। सारा दिन भर का धूल मैल गंदगी डस्ट, किचन में काम करते हैं, ऑयल सब क्लीन हो जाएगा। लड़के हैं तो ट्रैवल करते हैं, ऑफिस वगैरह जाते हैं, सारा गंद आपके फेस का निकल जाएगा। चाहे आप लड़के हो लड़की हो, आपने ये फॉलो करना है। बहुत ज़रूरी चीज़ें आज मैं आपको बताऊंगी, ज़रूर अप्लाई करना। तो सबसे पहले हमने इस तरह से क्लिनजिंग किया, फेस को दूध से साफ़ कर लिया। दूसरे स्टेप में आपको कम से कम हफ्ते में तीन दिन या फिर चाहे तो डेली भी आप दस मिनट अपने लिए निकाल सकते हैं। अगर आप बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा स्किन कॉन्शियस है, स्किन का बहुत प्यार ख्याल रखते हैं तो उस बालों के लिए भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी ताकि आपके बाल घने रहे, टूटे ना, आपके बाल ख़राब ना हो, रूखे सूखे बेजान ना हो, ठीक है। आपने करना क्या है, एक बढ़िया फेस पैक आपको डेली आसान बताऊंगी आपने गर्मियों के लिए स्पेशली। जैसे आपके घर में मुल्तानी मिट्टी तो होता ही होगा, नहीं है तो घर में तो नहीं होता है, लाना पड़ता है। जैसे कि साबुत मुल्तानी ले आए, चाहे पिसा हुआ पाउडर ले आए, आप हफ्ते में तीन दिन आपको लेना है एक चम्मच थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी पाउडर, चम्मच कुछ ज़्यादा ही बड़ा है तो हाफ ले लेना, वरना तो एक चम्मच हमको लेना है। तो कटोरी में जी एक चम्मच हमने मुल्तानी मिट्टी पाउडर डाला। अब आपको लेना है गुलाब जल यानी कि रोज़ वाटर। आपने गुलाब जल इस तरह से इसमें मिलाना है और इसको मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे अगर आप बहुत ही ज़्यादा जो है आलसी हैं, आपको पैक बनाने का बिल्कुल मन नहीं करता, आप इतना भी नहीं कर सकते हैं, तो आप आजकल तो बने हुए जो है पैक आते हैं मुल्तानी मिट्टी के भी और भी चीज़ों के आते हैं, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन शर्त ये है उसमें केमिकल ना हो, वो अच्छे ब्रांड का हो, वरना कोई ऐसा काम चलाओ सस्ता बना हुआ पैक लेने से अच्छा आप घर में बना लेना, एक मिनट लगता है और इसकी धीमी धीमी खुशबू भी आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो हमने ये इस तरह से पैक बना के और इसको आप अपने फेस पे डेली अप्लाई करना है। अपने फेस पे आपने पैक लगाया, फिर कुछ भी अपना इम्पोर्टेंट काम कर सकते हैं, कोई पेपर पढ़ना है, फ़ोन देखना है, कोई किचन का काम करना है, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। ये दस मिनट ज़्यादा से ज़्यादा लेगा सूखने में, पतला सा पैक आपने बना के लगाना है रोज़ वाटर का और मुल्तानी मिट्टी का। और आपकी स्किन को ये पैक क्या पता है क्या फ़ायदा करता है, आपकी स्किन को टाइट बनाएगा, आपकी स्किन जो लूज़ होने लगी है आपकी स्किन पे ग्लो लाएगा, सारे मैल को निकाल देगा जो रहा सहा क्लिनजिंग में रह गया होगा, डेड स्किन मैल वगैरह। तो हमने ये पैक लगाया, बस दस मिनट लेना है आपको इसको सुखाने के लिए, फिर हमने इसको वॉश कर लेना है। और ये पैक आप चाहे डेली लगाएं चाहे हफ्ते में तीन दिन लगाएं, लेकिन करना ज़रूर से है, ओके। पैक सुखा के चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और स्किन एकदम फ्रेश कूल बढ़िया फील हो रही है। आपके फेस का लगभग सारा मैल गंदगी डेड स्किन निकल जाएगा, ठीक है। तो दूसरे स्टेप पे हमने ये बढ़िया सा एक सिंपल सा घरेलू पैक बनाया और अपने फेस पे अप्लाई किया ताकि आपकी स्किन अच्छे से रिपेयर हो सके, आपकी स्किन को अच्छा अच्छा फील हो, फ्रेश फील हो, सारी डेड स्किन निकल के स्किन ब्रीद ले, सांस ले। तीसरी चीज़ हमको करनी है टोनिंग, टोनर। और जहाँ टोनर की बात आती है, बिल्कुल सबसे नेचुरल टोनर होता है गुलाब जल। आप चाहे तो गुलाब जल एज अ टोनर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो मार्केट का टोनर भी यूज़ कर सकते हैं। दोबारा बताती हूँ, बस वो ऑर्गेनिक हो, उसमें केमिकल ना हो, चेक कर लेना। मैं यहाँ पे गुलाब जल को एज अ टोनर अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। ये स्किन पे जो चमक है उसको बरकरार रखेगा, स्किन को फ्रेश रखेगा, रेडनेस से बचाएगा, आपकी स्किन को टाइट बनाएगा, फ्रेश बनाएगा।
ये गुलाब जल एज अ टोनर, ठीक है। इसके बाद से हमको क्या अप्लाई करना है, हमको लास्ट में सबसे बहुत ज़रूरी चीज़ जो कि आप स्किप कर देते हैं, डेली रात को सोने से पहले आपने अपने फेस पे, अपने हाथों पे, पैरों पे बढ़िया से मॉइस्चराइज़र लगाना है। चेहरे पे चाहे तो आपको किसी की आदत है तो आप वो नाइट क्रीम लगा सकते हैं, लेकिन हाथों पे अच्छे से आपने मॉइस्चराइज़र लगाना है। मैं ये मॉइस्चराइज़र हाथों पे, पैरों पे और फेस पे अप्लाई करती हूँ ताकि स्किन को प्रॉपर मॉइस्चर मिले, क्योंकि स्किन जो अंदर से ड्राई हमारी होती है, आप सोते हैं रात को तो आपकी स्किन और ज़्यादा ड्राइनेस के कारण आपकी स्किन की झुर्रियाँ पड़ने लगती है, स्किन रूखी सूखी होने लगती है। तो स्किन को प्रॉपर मॉइस्चर देना बहुत ही ज़रूरी होता है। मॉइस्चराइज़र लेके आपने दो मिनट अपने फेस पे मसाज करते हुए अपनी स्किन पे मॉइस्चराइज़र लगाना ताकि अंदर तक आपका सारा मॉइस्चर जा सके। अपने हाथों पे, पैरों पे अच्छे से लगाना है। चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, बेशक से ऑयली स्किन वालों को भी लगाना है। स्किन बाहर से ऑयल जो है अंदर से रिड्यूस करती है, वो ऑयल आपके फेस पे आके चिपचिपा फील होता है, वरना अंदर से स्किन में अगर मॉइस्चराइज़र स्किन को ना मिले तो ड्राइनेस आती आती है। जैसे बालों को तेल चाहिए वैसे ही स्किन को मॉइस्चराइज़र चाहिए। ओके, अगर आप नेचुरल कोई मॉइस्चराइज़र <laughs> लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे बहुत से लोग थोड़ा देसी घी लगाते हैं, नारियल का तेल लगाते हैं, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओके, तो अच्छे से मैं अपनी स्किन पे मॉइस्चराइज़र भी लगा लेती हूँ। हाथों पैरों को बिल्कुल स्किप ना करें, वरना हाथों पैरों पे रूखा बनाने में वक्त नहीं लगेगा, ठीक है। इसके अलावा बालों का मैं आपको बताती हूँ, कुछ लोग कहते हैं बालों में शाइन नहीं है, हल्के से हो गए हैं। नंबर एक तो आजकल आप मुझे नोटिस करना, बेशक से मुझे वीडियो बनाना होता है, आपके सामने आना होता है, फिर भी आजकल मैं अपने बालों को प्रेसिंग करना प्रीफर नहीं करती हूँ। मैं चाहती हूँ मेरे बाल नेचुरल रहे, खूबसूरत रहे। बहुत रेयरली ऐसा होता है कि मैं मेरे बालों को जो है स्ट्रेट करती हूँ, कहीं जाना ही हो, इमरजेंसी हो तो, क्योंकि बाल उस टाइम स्ट्रेट हो जाते हैं नो डाउट, लेकिन डैमेज होते हैं, हल्के फुल्के जलते हैं, बिल्कुल इतनी हीट पड़ेगी तो बाल तो जलते ही हैं, बाद में दरदरे खुरदरे से वो बाल हो जाते हैं। नंबर दो, ऑयलिंग ज़रूर करें, सरसों का तेल लगाएँ हल्का गर्म करके बाल धोने से पहले, चाहे चार घंटे पहले चाहे तो रात को, ये ज़रूर फॉलो करें और आपके सारे टेंगल्स भी क्लियर होंगे, बाल उलझेंगे नहीं, उलझेंगे नहीं। और जब भी आप शैम्पू करें तो कंडीशनर ज़रूर अप्लाई करें, कंडीशनर बहुत ज़रूरी होता है। आपके बालों से कम टूटते हैं, आसानी से सुलझ जाते हैं, बालों में शाइन रहती है, बालों में सॉफ्टनेस रहती है, रूखा सूखा बाल नहीं होता है। तो ये कुछ टिप्स थे आप रात को अप्लाई कर सकते हैं स्किन के, अपनी स्किन को बेहतर खूबसूरत बनाने के लिए। और मैं हमेशा नाइट skin care रूटीन करती हूँ फॉलो, कभी मैं स्किप नहीं करती हूँ। चाहे किसी पार्टी से आए हो, थक रखे हो, कितना मेकअप हो रखो, उसको ज़रूर रिमूव करना है। कभी भी मेकअप के साथ नहीं सोना है, वरना जो मॉइस्चराइज़र हमारी स्किन के अंदर जाके फ़ायदा दे रहा है ना, वही मेकअप फेस पे छोड़ेंगे तो वो अंदर जाके स्किन की बैंड भी बजाएगा। ओके, तो ये चीज़ें आपने कुछ टिप्स फॉलो करने हैं, ध्यान रखने हैं। अगर आपको मुंह धोने का मन नहीं है, मेकअप बहुत पोता हुआ है, तो आप किसी वाइप्स के साथ उसको क्लीन करके फिर अपना skin care करें, लेकिन करना ज़रूर है। बहुत आलस आ रहा है तो फेस पैक आप उस दिन अवॉइड कर सकते हैं, बाकी आपको क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग ज़रूर करनी है। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोगों से विदा लेती हूँ। Bye bye, love you all my friends.